जय हिंद, मैं आपका दोस्त भारत आपका स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel BHARAT KA LAW में। तो आज हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले के बारे में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि पति अब अपने पत्नी के बॉयफ्रेंड के ऊपर या फिर किसी के ऊपर जिसके साथ उसकी पत्नी का कोई संबंध है उसके ऊपर कोई भी केस नहीं कर सकता है। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। जैसा कि हम देखते हैं समाज में कि शादी के बाद भी किसी औरत का किसी और मर्द के साथ रिलेशनशिप होता है या फिर कोई भी फ़िज़िकल रिलेशनशिप या कैसा भी रिलेशनशिप होता है, लेकिन जब बात आती है उसके ऊपर कोई केस करने या फिर कोई और चीज़ों के बारे में बात आती है तो फिर उस आदमी के ऊपर ही केस होता था जिसके साथ वो औरत रिलेशनशिप में है। पहले यही होता था कि अगर किसी को पता चलता है कि मेरी वाइफ किसी और मर्द के साथ रिलेशनशिप में है तो उसका हस्बैंड उसके ऊपर, उस दूसरे आदमी के ऊपर 497 का केस कर देता था, जिसमें उसको पाँच साल की सज़ा तक का प्रावधान था। बट अभी रिसेंटली एक जजमेंट आई है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि 497 को पूरी तरीके से हटा दिया है, जिसमें ये था कि सिर्फ लड़के को सज़ा होती थी जो उस लेडी के साथ रिलेशनशिप में है, उस चीज़ को सुप्रीम कोर्ट ने हटा दिया है। क्योंकि अगर शादी के बाद अगर कोई फ़ीमेल किसी मेल के साथ रिलेशनशिप में आती है, कोई औरत किसी आदमी के साथ रिलेशनशिप में आती है, तो दोनों की आपसी सहमति होती है, तो फिर सिर्फ लड़के को ही सज़ा क्यों देना है इसमें। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने एक नया ऑर्डर लाया, उसमें एक नया आदेश जारी किया जिसमें कहा गया कि 497 जो कि एडल्ट्री था, जिसमें सिर्फ लड़के को सज़ा होती थी, उसको पूरी तरीके से रिमूव कर दिया, हटा दिया गया। क्योंकि जैसा कि हम देखते हैं कि सिर्फ मर्द को गलत साबित किया जाता है, इससे तो जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, भारत का संविधान है, उसमें आर्टिकल्स चौदह, पंद्रह और इक्कीस, फोर्टीन, फिफ्टीन और ट्वेंटी वन का उल्लंघन होता है, जिसमें कहा जाता है कि सबके लिए सेम लॉ है, सेम फ्रीडम है, सबकी अपनी आज़ादी है, तो सिर्फ सिर्फ एक को ही सज़ा इसमें क्यों देना है। बहुत टाइम ऐसा भी देखा गया कि कहीं ना कहीं हस्बैंड और वाइफ का एक साजिश होती थी किसी को फंसाने के लिए। बाद में वाइफ कहती थी कि मैं अपने हस्बैंड को बता दूंगी कि तुम मेरे साथ ऐसे रिलेशनशिप में हो, या फिर हस्बैंड अपनी वाइफ को बोलता था कि इसको ऐसे फंसा दे वरना मैं तेरे ऊपर केस कर दूंगा, या जो भी चीज़ें थी। तो ये चीज़ें बहुत बढ़ती गई, इसीलिए इस फोर नाइन्टी सेवन को हटाना बहुत ज़रूरी था और इसको पूरी तरीके से हटा दिया गया। बट इसमें एक बात मैं और बताना चाहता हूँ, ऐसा नहीं है कि इसमें पति कोई एक्शन नहीं ले सकता है। पति को अगर पता चलता है कि उसकी पत्नी का किसी और के साथ रिलेशन है तो इसके बिहाफ पे वो डाइवोर्स पिटीशन फाइल कर सकता है, कुछ एविडेंस इकट्ठा करे, कुछ सबूत इकट्ठा करे जिसके बिहाफ पे वो डाइवोर्स ले सकता है अपनी वाइफ से।
इसमें एक महत्वपूर्ण बात और है कि जैसे मैंने आपको बताया कि 497 को पूरी तरीके से हटा दिया गया है। दिनांक 27 सितंबर 2018 को chief justice of India Deepak Mishra द्वारा और कुछ और जजेस थे इसमें, उनके द्वारा इस चीज़ों को आई मीन इस सेक्शन को हटाया गया। बट इसमें एक इसमें दस उसमें उन्होंने लाइन दी हैं, चीज़ें बताई हैं, बट उसमें से एक बहुत महत्वपूर्ण लाइन मैं आपको बताना चाहता हूँ। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने कहा कि पति पत्नी का मालिक नहीं हो सकता है। समाज जो चाहे वैसे ही सिर्फ औरत नहीं कर सकती, उसकी अपनी भी कुछ आ, सोचना है या फिर उस, उसकी अपनी भी कुछ फ्रीडम है। तो इस चक्कर में आप उसके ऊपर कोई ऐसा नहीं है कि दबाव बना सकते हैं। ये ये भी चीज़ थी इसके अंदर। तो कुल मिला के इसको पूरी तरीके से हटा दिया गया है। अगेन मैं बता रहा हूँ कि कोई भी व्यक्ति, कोई हस्बैंड अपनी वाइफ के बॉयफ्रेंड या फिर उस कोई भी व्यक्ति जिसके साथ उसकी वाइफ रिलेशनशिप में है, उसके ऊपर अडल्ट्री का केस या किसी प्रकार का केस नहीं कर सकता है, जब तक कि कोई ज़ोर ज़बरदस्ती ना की गई हो, जब तक उसकी वाइफ ना बताए कि कोई ज़ोर ज़बरदस्ती है। लेकिन उन दोनों के रिलेशनशिप में सिर्फ लड़के को फंसा दिया जाए, ऐसा अब नहीं हो सकता है। तो ये थी आज की वीडियो, आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद।